हेलो दोस्तों, कैसे हो दोस्तों। आज के इस टॉपिक के अंदर हम सीखने वाले हैं how to export opening balances of all ledger from a single screen in Tally Prime. So दोस्तों, उसके लिए हम क्या करते हैं, चलते हैं हम Tally Prime के ऊपर। तो यहाँ से Tally Prime gateway of Tally के ऊपर आना है, यहाँ से डिस्प्ले के अंदर डी दबा के जाना है, फिर यहाँ से ट्रायल का टी दबाना है आपको, और यहाँ से एफ फाइव दबाना है। एफ फाइव दबाने के बाद आपकी ये देखो लेजर वाइज हो जाएगा, ठीक है। यदि आपका एफ फाइव दबाने से नहीं हो रहा तो यहाँ से ये देखिए लेजर वाइज पे क्लिक कर सकते हो। यहाँ से लेजर वाइज पे क्लिक करने के बाद कंट्रोल ई दबाना है, कंट्रोल ई दबाना है। और यदि आपका कंट्रोल ई काम नहीं कर रहा है तो यहाँ से ये एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है। एक्सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद इस पे करंट पे क्लिक करना है, इसे कॉन्फ़िगर करना है। कॉन्फ़िगर शो ओपनिंग बैलेंसेस को यस कर देना है, शो क्लोजिंग बैलेंसेस को नो कर देना है, शो ट्रांजैक्शन को भी नो रखना है, show account balances with zero yes कर देना है। और फाइल फॉर्मेट आपका एक्सेल के अंदर होना चाहिए। यहाँ से ये देखिए एक्सेल के अंदर चूज कर लोगे इसे, ठीक है। और कंट्रोल ए दबाओगे, कंट्रोल ए दबाने के बाद यहाँ से ई सेंड पे क्लिक करना है। ये देखो फेल टू क्रिएट, क्योंकि मैंने पहले से कर रखा है तो मैं इसे बंद कर देता हूँ, ठीक है। अब वापस से एंटर दबाएंगे और सेंड पे करेंगे तो ये देखो ट्रायल बैलेंस आपका एक्सपोर्ट हो रहा है। ये एक्सपोर्ट होके ये देखो एक्सेल में आपका ट्रायल बैलेंस खुल चुका है। ये देखिए ये आपका ट्रायल बैलेंस बारह पचहत्तर बारह पचहत्तर सेम आ रहा है और ट्रायल बैलेंस, ठीक है। और ये टाइम पीरियड यहाँ पे ये देखिए मई सात मई तक का आ रहा है, क्योंकि मैंने एंट्रियाँ यहाँ तक की कर रखी थी तो ये दिखा रहा है। तो ये कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हमें तो एक अप्रैल इक्कीस का चाहिए था, यानी इकतीस मार्च इक्कीस का हमें ट्रायल बैलेंस चाहिए था, तो ये ओपनिंग आ चुका है, ठीक है। सो कैसा लगा वीडियो? वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन भी दबा दे। थैंक यू दोस्तों।